नमस्कार, News World India आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। बुलेटिन शुरुआत करते हैं। प्रदेश सरकार का मुहिम है कि हर गरीब को अच्छी शिक्षा, अच्छे स्वास्थ्य की सुविधा मिल सके और उसी क्रम में लगातार प्रदेश सरकार के स्वास्थ्य मंत्री ब्रिजेश पाठक के द्वारा प्रदेश के सभी जिला चिकित्सालय का निरीक्षण किया जा रहा है और स्वास्थ्य सुविधाओं के बारे में मरीजों की जानकारी ली जा रही है और जहां भी सुविधाएं कम है वहां सुविधाओं को बढ़ाने की कवायद में लगे हुए हैं। इसी क्रम में आज गोरखपुर के जिला चिकित्सालय में आज कमरे नंबर बता दें कि 93 में फिजियोथेरेपी विभाग की मुख्य चिकित्सा अधिकारी आशुतोष दुबे के द्वारा फीता काटकर उद्घाटन किया गया। इस दौरान जिला चिकित्सालय के प्रमुख अधीक्षक राजेंद्र ठाकुर के ही बता दें कि राजेंद्र ठाकुर के साथ फिजियोथेरेपी विभाग के नोडल अफसर सहित अन्य डॉक्टर और कर्मचारी उपस्थित रहे हैं। वहीं मीडिया से बात करते हुए मुख्य चिकित्सा अधिकारी और प्रमुख अधीक्षक नोडल अफसर ने बताया है कि फिजियोथेरेपी विभाग में एक बनाए जाने वाले मुख्य उद्देश्य यही है कि दूर दराज से आने वाले गरीब तबके के सस्ते में फिजियोथेरेपी का लाभ मिल सके। अगर हम बात कर रहे हैं प्राइवेट कॉलेज की, प्राइवेट हॉस्पिटल की और अन्य संस्थाओं की, जहां पर फिजियोथेरेपी के लगभग 300 से 500 लगते हैं, जो कि जिला चिकित्सालय गोरखपुर में उनके आने वाले मरीजों में 3 से 5 रुपए का शुल्क देकर सस्ते में सरकार की मंशा को अनुरूप में फिजियोथेरेपी का लाभ उठा सके, इसको लेकर है। लगातार फिजियोथेरेपी को लेकर ये मुहिम चलाई जा रही है और इस दौरान बता दें कि फिजियोथेरेपी के कम से कम सस्ते से सस्ता में इलाज हो सके, मरीजों को इसको लेकर लाभ मिल सके, इसके लिए गोरखपुर में एक बता दें कि जिला चिकित्सालय में को खोला गया है, जहां पर फिजियोथेरेपी का इलाज सस्ते से सस्ते दाम में किया जाएगा।
देखिए, फिजियोथेरेपी यूनिट जो है, जो हमारे शरीर के अंग किसी प्रकार से काम करने में अपने स्वयं रूप से सक्षम नहीं हो पाते हैं, उनको हम लोग असिस्टेड मूवमेंट प्रोवाइड करा करके उनकी पुनः उनकी पुरानी गतिविधियों को हम वापस लाते हैं। जैसा कि हम लोग सभी जानते हैं, फिजियोथेरेपी जो है एक ये आधुनिक वैज्ञानिक नाम है। योग हमारी सनातन संस्कृति का एक पार्ट रहा है, तो इसलिए जो आपकी फिजियोथेरेपी भी सदियों से है। इसके जनक हमारे ऋषि मुनि ही रहे हैं और इससे जो है शरीर हमारा निरोग होता है, शरीर की गतिविधियां हमारी नियंत्रित होती हैं।
कमरा नंबर 53 का में फिजियोथेरेपी डिपार्टमेंट का उद्घाटन इस कमरे का जीर्णोद्धार के बाद किया गया है, जिसमें हमारे अग्रज सीएमओ साहब, हमारे डॉक्टर्स, हमारे यहाँ के फिजियोथेरेपी बंधु भाई बहन सब इकट्ठा थे। आप सभी पत्रकार लोग, इसलिए किया गया है कि पहले हमारे यहाँ जो है हॉस्पिटल में जो भी डिपार्टमेंट यूजुअली ऑर्थोपेडिक्स और बर्न, इसमें एक मेडिसिन का नाम होता है जिसका नाम रिहैबिलिटेशन मेडिसिन है, और ये अपने आप में वो एक सब्जेक्ट ही है सर। और ये हमारे ज़माने से स्टार्ट हुई थी, हमारे ज़माने से पहले भी। और उस किताब के रचयिता हैं वॉटसन एंड जॉन्स, जिन्होंने रिहैबिलिटेशन का मतलब होता है पुनर्निवास, जिस तरह हम बोलते हैं आ लौट चले घर, तो हम पुरानी अवस्था में लाने के लिए जब किसी, मान लीजिए किसी पेशेंट का ऑपरेशन होता है, क्या कोई चोट लगती है, कोई प्लास्टर होता है, तो कुछ दिनों तक एक उनको ऐसी स्थिति में रखा जाता है, जड़ स्थिति में समझिए उसको।
बता दें कि गोरखपुर की एक खबर, जहां पर स्वास्थ्य मंत्री ब्रजेश पाठक के द्वारा सभी जिला चिकित्सालय का निरीक्षण किया गया है और साथ ही स्वास्थ्य सुविधाओं के बारे में मरीजों से खुद जाकर उन्होंने पूछताछ की है। फीता काट कर उद्घाटन करते हुए भी नजर आए हैं। बता दें कि गोरखपुर जिला चिकित्सालय के बता दें कि कमरे नंबर 53 में फिजियोथेरेपी विभाग का जिला चिकित्सालय, बता दें कि चिकित्सा अधिकारी आशुतोष दुबे के द्वारा फीता काटकर इसका उद्घाटन किया गया है। और इस दौरान जिला चिकित्सालय के प्रमुख अधीक्षक राजेंद्र ठाकुर के साथ साथ फिजियोथेरेपी के विभाग के नोडल अफसर सहित अन्य डॉक्टर और कर्मचारी उपस्थित रहे हैं। उत्तर प्रदेश के परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह ने परिवहन विभाग की कमान संभालने के बाद ओवरलोडिंग को लेकर बड़ा अभियान चला रखा है और साथ ही अधिकारियों द्वारा कार्रवाई न किए जाने पर नाराज मंत्री खुद ही सड़कों पर उतरकर ओवरलोड गाड़ियों को पकड़कर सीज करने में लगे हुए हैं, जिसके बाद से कई अधिकारियों को तत्काल प्रभाव से निलंबित किया गया है। इसके बाद से चर्चा में आए परिवहन मंत्री की कार्रवाई करते हुए वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है। पर परिवहन को शायद उन्नाव जिले में हो रहे ओवरलोडिंग शायद नजर नहीं आ रही है। यही वजह है कि अवैध ओवरलोडिंग वाहनों के वजह से जिले में पिछले महीने में 28 दिनों में 27 लोगों की मौत हो चुकी है।
देखिए, हम लोगों ने इस पर बहुत हद तक नियंत्रण किया है। पहले भी आप लोग देखे होंगे कि किस तरह से ओवरलोडिंग होती थी और आज जो है आप देखे होंगे कि बहुत सारे उस पर नियंत्रण हो चुका है और जो थोड़ा बहुत बचा हुआ है उसके लिए भी हम लोग खनन विभाग, पुलिस विभाग और हमारे परिवहन विभाग, ये तीनों मिलाकर के टास्क फोर्स बना रहे हैं कि हम लोग 0 पॉइंट से ही जहाँ से सब ये मैं अपने बालू और गिट्टी लेके आते हैं वहीं पर हम इनको रोक लेंगे और इनको आगे वहां से नहीं बढ़ने देंगे और जिसके क्षेत्र में उस आगे मिलेगा मैं उस ऐसे अधिकारियों पर कार्रवाई करूंगा।
कोटद्वार क्षेत्र के कोडिया इलाके में शॉर्ट सर्किट की वजह से घर में आग लग गई है। आग लगने से क्षेत्र में हड़कंप मच गया है और घर में रखा सारा सामान जलकर खाक हो गया। स्थानीय निवासी ने बता दें कि फायर सर्विस पुलिस को सूचना दी है। मौके पर पहुंची फायर पुलिस ने बड़ी मुश्किलों के बाद आग पर काबू पाया है, लेकिन गनीमत यही रही कि कोई भी जानहानि इस दौरान नहीं हुई है।
मैं Randhir Singh, leading fireman, fire station Kotdwar से। हमें 3:11 पर सूचना मिली MDT के माध्यम से, तो तुरंत हमारी गाड़ी 3:12 पर वहाँ से रवाना हुई। यहाँ आकर देखा ये विनोद कुमार जी का मकान है, इसमें अंदर शॉर्ट सर्किट से आग लगी थी और हमारी फायर यूनिट ने यहाँ मोटर फायर इंजन से तुरंत अपना होज फैला करके पंपिंग करके आग को, धुआं फैला था, आग को काबू में किया और पूर्ण रूप से आग को बुझाया। साथ ही साथ एक साल्वेज किया जाता हमारे द्वारा। हमारी टीम ने वहाँ जो सामान था जो बचाया जा सकता उसको बचाने का प्रयास किया, बचाया भी, और जो जलना था वो जल ही गया। लगभग परिवार के लोगों द्वारा 75,000 से 1 लाख का नुकसान बताया गया।
किच्छा के शांतिपुरी क्षेत्र में वन विभाग की सूचना दी गई है कि शांतिपुरी नंबर 4 में फंदे में फंसा हुआ तेंदुआ मौके पर वन विभाग की टीम ने फंसे हुए तेंदुए को सफल रेस्क्यू किया है। वहीं किच्छा के शांतिपुर क्षेत्र के कोटखरा क्षेत्र में शिकारियों ने जाल बिछाया था जिसमें तेंदुआ फंस गया। वहीं खेतों में जाते समय ग्रामीणों ने तेंदुआ को फंसे हुए देख इस दौरान सूचना दी, जिसके बाद से विभाग वहां तुरंत पहुंची और इस दौरान सफल रेस्क्यू किया गया है।
लाइफ जो स्टाफ है विद फुल बॉडी इक्विपमेंट्स जो है उनको यहाँ पे भेजा और मैं खुद भी और एसडीओ अंकोला के साथ यहाँ पे पहुँचा। यहाँ पे हमने देखा कि क्लच वायर में लेपर्ड फंसा हुआ है और जितनी ज़्यादा देर तक वो फंसा रहेगा वो जो है उससे छूटने की कोशिश करे। और क्लच वायर का इशू ये होता है कि एक बार तेंदुआ उसमें या कोई भी जानवर उसमें फंसा है तो वो जो है उसको और ज़्यादा टाइट करता रहता है, तो उससे उसकी मृत्यु हो सकती है। तो इसी क्रम में हमने जो है इसको एक पहले ड्रोन से भी मॉनिटर किया, उसकी जो है एक्चुअल इन्फॉर्मेशन की क्या है, कैसे क्या हुआ है, उसका जो है अनुश्रवण किया गया। And at the same time जो है वेटरनरी डॉक्टर्स द्वारा जो है जो अपना जो सामान है ट्रैंकुलाइजिंग गन वगैरह जो है वो तैयार की गई। उसके बाद जो हमारा जो रेस्क्यू व्हीकल है उसमें हम फ्रंट पे गए और एक डार्टिंग जो हमारी होती है किटामाइन आदि, और उससे जो है इसको अनकॉन्शियस किया गया। कोई 25 मिनट के वेट पीरियड के बाद हम जो है इसके पास जाके इसका क्लच वायर आदि जो है वो देखा, इसके वाइटल्स को देखा गया, वाइटल्स ठीक हैं और अभी इसकी जो है प्राथमिक जांच में जो है वेटनेरियंस लगे हुए हैं। क्लच वायर आदि को जो है हमने रिमूव कर दिया है। फॉर्चुनेटली जो है प्राइमरली हमें मतलब ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है, तो इसका परीक्षण लगभग अगले 1-2 घंटे में जो है हम देख लेंगे और अगर इसको कोई बहुत ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ तो इसको वाइल्ड में जो है वापस डाल दिया।
पहाड़ों में बीते रात से ही मौसम ने एक बार फिर से करवट बदली है और निचले इलाकों में रुक रुक कर बारिश के साथ ही विश्व प्रसिद्ध पर्यटन केंद्र औली और बद्रीनाथ, साथ ही बता दें कि हेमकुंड साहिब और फूलों की घाटी हिमपात में बता दें कि लगातार बर्फबारी जारी है। औली में भी सीजन का पांचवी हिमपात है और साथ ही बीते रात से औली में रुक रुक कर बर्फबारी का दौर लगातार देखने को मिल रहा है। बर्फबारी होने से पर्यटकों की संख्या हल्का फुल्का इजाफा हुआ है। वहीं औली की सफेद वादियों का लुत्फ उठाने के लिए पर्यटक औली पहुंच रहे हैं। पौड़ी जिले में आयोजित होने वाली पटवारी लेखपाल भर्ती के लिए सभी व्यवस्थाएं प्रशासन ने चाक चौबंद कर ली है। पटवारी लेखपाल भर्ती के लिए पौड़ी जिले के कुल 40 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। वहीं डीएम ने सभी सेक्टर और जोनल मजिस्ट्रेट को नकल विहीन परीक्षा करवाने के निर्देश दिए हैं। डीएम ने बताया है कि जनपद पौड़ी में कुल 13,416 अभ्यर्थी पौड़ी, श्रीनगर और साथ ही कोटद्वार में 44 परीक्षा केंद्रों में परीक्षा देंगे। बताया जा रहा है कि पौड़ी में 8, कोटद्वार में 20 और श्रीनगर में 12 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। सभी परीक्षा केंद्रों पर सेक्टर मजिस्ट्रेट और 3 जोनल मजिस्ट्रेट तैनात किए गए हैं। पौड़ी जिले में 13,416 अभ्यर्थियों ने पटवारी लेखपाल भर्ती के लिए अपना पंजीकरण करवाया था। वहीं नकल विहीन परीक्षा करवाने के लिए भर्ती परीक्षा केंद्रों में सुरक्षा के लिए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
उत्तरकाशी जिले के गार्जना क्षेत्र में बता दें कि रायमेल से चवाड़गार के बीच तेंदुआ बाइक वालों पर झपट्टा मार रहा था और इसी दौरान बता दें कि गांव के ही रमेश असवाल अपनी बाइक से आ रहे थे और तेंदुए ने झपटने की कोशिश की और साथ ही लगभग 50 मीटर तक बाइक का वो पीछा करता हुआ देखा गया है। वहीं सितारगंज में दो अलग अलग सड़क दुर्घटना का मामला सामने आया है, जिसमें छात्र की मौत हो गई है जबकि 3 छात्र घायल बताए जा रहे हैं। छात्र के द्वारा बता दें कि घायलों को छात्र की नाजुक हालत को देखते हुए उन्हें हायर सेंटर रेफर कर दिया है। क्षेत्र के एक निजी स्कूल में कक्षा 12वीं के छात्रों का शनिवार को विदाई समारोह था। स्कूल में सांस्कृतिक कार्यक्रम चल रहे थे। इसके बाद ही शाम में करीब 5 बजे बाईपास मार्ग पर अंबिका होटल के पास अज्ञात वाहन से टकराकर स्कूटी असंतुलित हो गई है और इससे स्कूटी सवार दोनों छात्र गिर गए और पीछे से आ रहे ट्रक से बघौड़ा गांव निवासी गौरव राणा पुत्र बता दें कि सुरजीत सिंह राणा की कुचलकर मौत हो गई है। साथ ही बता दें कि गौरव कक्षा 11 का छात्र था, जबकि उसका साथी सितारगंज निवासी प्रियांशु जोशी घायल हो गया है। गौरव के पिता पीएससी में तैनात हैं। उनका बड़ा भाई विशाल राणा राजकीय महाविद्यालय में बीए प्रथम वर्ष का छात्र है।
अलग एक्सीडेंट में 3 लोग घायल हुए हैं, जिसमें 2 लोग एक साथ थे और एक लोग अलग हैं, जिसको एक मृत अवस्था में यहाँ लाया गया है सरकारी अस्पताल में, और 2 लोगों को यहाँ लाने के बाद में एक को ट्रीटमेंट के बाद में हायर सेंटर के लिए रेफर कर दिया गया है।
डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, मतलब ये सरकारी में। आज एक्सीडेंट हो गया था, एक्सीडेंट कौन सा मेरा स्कूल के आगे
जिसकी मृत्यु हुई है वो गौरव राणा है और उसकी उम्र लगभग 17 साल की
थोड़ी लगी मेरे को, मतलब थोड़ी ज़्यादा लगी है।
भी नहीं आया है। जो दूसरा एक्सीडेंट हुआ है उसमें 2 लोग हैं, जिसमें एक दीपक भट्ट और एक दूसरा लड़का अनुज बोरा है।
हाँ, मेरे को थोड़ी कान में लगी है, थोड़ा पैर में।
अनुज बोरा को हमने रेफर कर दिया है हायर सेंटर के लिए, सुशीला तिवारी हल्द्वानी के लिए रेफर किया गया है।
अभी तो कोई नहीं है।
फिरोजाबाद के थाना रामगढ़ क्षेत्र सांढी रोड नगला पिपलिया में 3 दुकानों में भयंकर आग लग गई है। मौके पर थाना पुलिस के साथ ही दमकल की गाड़ियां पहुंची और इस दौरान आग बुझाने का प्रयास में लगातार जुट गई। इस दौरान लाखों का नुकसान बताया जा रहा है और साथ ही थाना रामगढ़ क्षेत्र सांती रोड नगला पिपलिया में अम्बे नगर निवासी राहुल बेटे जगजीवन लाल की बिजली की दुकान है। वहीं नूर नगर कोहिनूर रोड गली नंबर 14 निवासी मोहर आफिस के परचून की दुकान के अलावा एक गोदाम में शॉर्ट सर्किट के कारण आग लग गई है। सूचना मिलते ही थाना पुलिस पहुंचने के बाद दमकल की गाड़ियां भी पहुंची और आग बुझाने का प्रयास लगातार किया जा रहा था। मोहम्मद आसिफ की दुकान में ज्यादा नुकसान बताया जा रहा है। फिलहाल नुकसान लाखों की अनुमानित लगाया जा रहा है, जिसके आंकलन पर पूरा नुकसान स्पष्ट हो पाएगा।
112 पर कॉलर ने हमको कॉल किया कि यहाँ पर नगला पीपरिया सांसी रोड पर आग लग गई है। जो परचूनी के मौके पर आए तो परचूनी की दुकान में आग लगी है।
क्या दुकानों में आग लगी है?
परचूनी की दुकान है,
एक क्या दो?
दो दुकान है, डबल स्टोर की दुकान है। दुकान एक ही है लेकिन डबल स्टोर में है। दुकान एक ही है लेकिन डबल स्टोर में है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पप्पू है।
यहाँ क्या बात हो गई?
यहाँ पर ये परचूनी दुकान में बिजली शॉर्ट करते आग लगी है परचूनी में शादी वाले रोड पे।
कितना लगभग नुकसान हो गया होगा?
कम से कम 3 लाख 4 लाख रुपए तो कम नहीं नुकसान हुआ, ज़्यादा हुआ कम नहीं
दमकल समय से आ गई? दमकल कितनी लेट आई है?
नहीं, लेट आई थोड़ी सी।
श्रावस्ती में बीते शाम किराने की दुकान में अनियंत्रित कार घुस गई है। वहीं अनियंत्रित कार घुसने से देख दुकानदार और ग्राहकों ने किसी तरीके से अपना जान बचाकर वहां से भागने में सफल रहे हैं। ये पूरा मामला इकौना कस्बे के सीओ कार्यालय तिराहे का बताया जा रहा है।
भैया आप क्या बताएं, बताइए। हम सब लोग यहाँ पर बैठे थे, सामान दे रहे थे, ले रहे थे। उसके बाद उसकी कुछ गाड़ी की आवाज सुनी, सामने से आ रहा था, बहुत तेज से आवाज हो रहा था।
बहुत तेज से आवाज,
तो हम लोग घूम के देखे तो पता चला कि अपने सामने पूरी गाड़ी आ रही है।
तो आपके दुकान में घुस आई?
तो सब लोग हम भगे हैं।
तो आपके दुकान में घुस आई थी?
ये सामने घुस आया था यहाँ तक, काउंटर तक।
क्या था, कौन सा बाइक था या कार था?
कार थी, कार
कौन चला रहा था?
लड़की चला रही थी।
कोई चोट खाया है?
कोई चोट नहीं खाया, लेकिन
लेकिन आपका नुकसान तो हुआ है।
नुकसान तो बहुत ज्यादा हुआ है।
नुकसान बहुत हो गया।
दो साइकिल तोड़ गए हैं, काउंटर भी तोड़ गया है।
दो साइकिल टूट गया, चौकी टूट गया, काउंटर टूट गया, सारे काउंटर टूट गए।
वहीं जालौन में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। बता दें कि खड़े ट्रक में पीछे से ही एक कार ने टक्कर मार दी। इस दौरान कार सवार एक युवक की मौत हो गई है। वहीं 3 गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। वहीं घायलों को पुलिस ने मेडिकल कॉलेज उरई भर्ती कराया है। साथ ही बता दें कि जहां गंभीर स्थिति को देखते हुए झांसी हायर सेंटर उन्हें रेफर किया गया है। पूरा मामला बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे ग्राम केथरी के पास का बताया जा रहा है।
कासगंज जनपद के सोरो कोतवाली क्षेत्र के गांव लहरा में खेत में गया किसान लापता हो गया है। परिजनों ने नामजदों पर हत्या की आशंका जताई है और साथ ही बता दें कि परिजनों ने कार्रवाई की मांग को लेकर कोतवाली का घेराव किया है। पुलिस ने पूछताछ के लिए कुछ लोगों को हिरासत में लिया है। खेत में किसान की बाइक और चप्पल बरामद की गई है। आपको बता दें कि कासगंज जनपद के सोरो कोतवाली क्षेत्र के गांव लहरा में लापता हुआ किसान के भाई कुंवरपाल ने पुलिस को तहरीर देते हुए बताया है कि लहरा गंगा की कटरी में करीब 25 बीघा जमीन पर मेरे पिता लालराम का वर्षों से कब्जा रहा है, लेकिन दबंगई से कुछ वर्षों से ही गांव के ही राम किशोर पप्पू नरेंद्र ने जमकर कब्जा कर दिया है और साथ ही जबरन कब्जा किया है और उसकी पैमाइश पर कुछ दिन पहले ही कराई तो लेखपाल ने जमीन के संबंध में दोनों पक्षों से स्पष्ट किया कि इस पर कोई कब्जा ना करे। वहीं उन्होंने बताया है कि रात लगभग 8:30 बजे भाई बता दें कि सूचना मिली, फोन पर सूचना मिली कि दबंग खेत पर जबरन कब्जा कर रहे हैं। बाइक लेकर जो भाई है वे खेत में गया और इस दौरान बता दें कि लगातार परिजन जो है हत्या का आरोप लगा रहे हैं और साथ ही पुलिस से मांग करते हुए नजर आ रहे हैं।
जमीनी विवाद के ऊपर मामला हो, खेत के ऊपर।
कब की बात है?
कल की बात है ये।
फिर क्या हुआ?
कल गन्ना बो रहे थे रात में, काऊ ने बता दी कि गन्ना बो रहे हैं। भाई साहब हमारे गए, भैया से खींच ले गए भूरे
क्या नाम है उनका? फिर क्या हुआ?
गांव लहरा। रात के 8:30 के लगभग टाइम हो, तब से पता न कर रहे हैं।
क्या आपने पुलिस से कंप्लेंट की है?
हाँ।
प्रार्थना पत्र दे दिया पुलिस के लिए?
हाँ, दे दिया।
उत्तर प्रदेश के जनपद मुरादाबाद के मंगलपुरा निवासी एक पीड़िता अपने पति बंटी के खिलाफ शिकायत पत्र लेकर एसएसपी कार्यालय पहुंची है। दरअसल आपको बता दें कि पीड़िता सुलेखा ने शिकायत पत्र में बताया है कि मेरे पति बंटी मुरादाबाद में सिपाही पद पर तैनात है, जिसका फायदा उठाकर मेरे साथ ही आए दिन मारपीट कर मुझे प्रताड़ित करते रहते हैं। इतना ही नहीं, वे मुझसे दहेज की मांग भी करते हैं। वहीं जब मेरे द्वारा इस बात का विरोध किया गया तो उसने मुझसे मारपीट कर घर से बाहर निकाल दिया। मेरी शादी आर्य समाज के मंदिर में हुई है, सब कुछ ठीक ही चल रहा था। मेरे पति बंटी थाना मुंगलपुरा के कांस्टेबल है, मुंगलपुरा में कांस्टेबल है। वो पुलिस में होने की वजह से अब मुझको मारते पीटते हैं और हद तो तब हो गई जब मेरी सास और मेरी ननद भी मेरे पति के साथ मिलकर मुझे मारती पीटती हुई नजर आती है।
10 दिन हो गए गए हुए, ना मुझे पैसे दे के गया, ना मुझे यहाँ रहने का खाने पीने का पता।
ये नरेंद्र कौन है ये?
नरेंद्र सर है, वहीं के दरोगा है, मतलब वहाँ के मुगलपुरा थाने के।
कौन से थाने के? तो उनसे शिकायत करी थी आपने?
उनसे शिकायत करी थी तो उन्होंने कहा, उन्होंने भी मुझे ब्लेम करा, तो मैंने कहा अगर आप नहीं सुनोगे तो मैं वापस कप्तान सर के यहाँ चली जाऊंगी। फिर उन्होंने मेरी बात थोड़ी बहुत सुनी, तो वो मतलब वो सोचे कि कुछ ये कहीं करना दे, तो इसीलिए उन्होंने मतलब सुनी और मुझे यूं ही भेज दिया कि जा तू रह ले ऐसे ही। तो मैं ऐसे यहाँ पर ऐसे ही रह रही हूँ मैं, ना वो मुझे खाने को दे रहे, ना कुछ कर रहे हैं, ना मुझे कपड़े तो कुछ भी नहीं है। और अब पता नहीं छोड़कर कहाँ चले गए हैं, अपने घर चले गए हैं या कहाँ गए हैं, मुझे कुछ भी नहीं पता, ना मुझे बता कर गए हैं कि
अच्छा, एक वो रिकॉर्डिंग बता रही है पैसों की कि हाँ क्या?
हाँ मतलब मिलकर मतलब पैसे रिश्वत भी लेते हैं वो मेरे पास।
कौन कौन?
मुझे ये नहीं पता कौन कौन, पर जो बंटी है उन्होंने मेरे पास उनकी रिकॉर्डिंग है इस चीज़ की कि उन्होंने
अरे एक मिनट, हाँ रिकॉर्डिंग।
जो रिकॉर्डिंग है उन्होंने जियो सट्टे वालों के साथ मिलकर उन्होंने 20,000 उनको मिले थे, 15,000 पता नहीं किसी और ने लिए, इतनी मेरे पास बात है। और 5,000 पे बंटी ने लिए थे, मेरे हस्बैंड ने लिए थे।
तो आप क्या चाहती हैं?
मैं न्याय चाहती हूँ, मुझे यहाँ से कहीं से भी न्याय नहीं मिल रहा है। मैं यहाँ पर आती हूँ, मुझे भगा दिया जाता है।
कितने चक्कर लगा?
हरदोई के कसीमपुर थाना इलाके में एक विधवा महिला की गला घोंटकर हत्या कर दी गई है। दरअसल वे कल दोपहर को लकड़ी काटने के लिए निकली थी और इसी के बाद से उसका कोई पता नहीं चल पा रहा है। उनका शव जंगल में पड़ा हुआ मिला है। मामले की सूचना पाकर एसपी मौके पर पहुंचे हैं। एसपी राजेश द्विवेदी ने बताया है कि शीघ्र ही घटना का खुलासा कर लिया जाएगा। इस सनसनीखेज वारदात की सूचना पुलिस ने उच्च अधिकारियों को दी है, जिसके बाद से बता दें कि फील्ड यूनिट की टीम मौके पर पहुंच गई और सूचना पर एसपी राजेश त्रिवेदी द्वारा मौके पर पहुंचकर उन्होंने घटनास्थल का निरीक्षण किया। वहीं फील्ड यूनिट ने घटनास्थल पर जांच कर साक्ष्य जुटाए हैं। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। घटना को लेकर करीबियों पर भी शक जताया जा रहा है। पुलिस विभिन्न पहलुओं की जांच पड़ताल कर रही है। एसपी राजेश त्रिवेदी ने बताया है कि शीघ्र ही घटना का खुलासा हो जाएगा।
जो अभी तक ज्ञात हुआ है कि काजीपुर और बनियाखेड़ा के बीच में जंगल है। काजीपुर के रहने वाली ये महिला कल दिन में 1 बजे लकड़ी काटने निकली थी। इसका कुछ पता नहीं चल पाया था। इसका शव आज यहाँ पेड़ों के बीच में मिला है। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि इसी की साड़ी से इसका गला कस दिया गया है और शेष पोस्टमार्टम से ज्ञात होगा किस प्रकार मृत्यु हुई है और पुलिस पड़ताल कर रही है कि किसने कृत्य किया हो।
चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतने ही। News World India पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। नमस्कार।